Hey friends, welcome back my channel Rita's Dhaba.
आज हम बनाने जा रहे हैं इंटरनेट वायरल dalgona coffee, जो बहुत ही इजी है। इंटरनेट पर आजकल ये बहुत ही वायरल हो रही है, शुरू से ही पीते आ रहे हैं, लेकिन पता ही नहीं था यही <laughs> dalgona coffee है। मैंने इसके ये थ्री flavours लिए हैं, chocolate flavour, Oreo flavour और cocoa powder flavour. बड़ों बच्चों सभी को ये फ्लेवर बहुत ही पसंद आएंगे, तो एक बार इन गर्मियों में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स चलिए इन थ्री flavours को बनाने के लिए हमें जिन चीज़ की ज़रूरत है वो ये हैं। ये मैंने चिल्ड Milk लिया है और ये chocolate गनाश है। आप chocolate को मेल्ट कर कर भी ले सकते हैं। ये डिज़र्ट टॉपिंग जो होता है वो लिया मैंने, और ये मैंने cocoa powder लिया है और थोड़ा सा हमें गर्म पानी की ज़रूरत होगी। ये मैंने Coffee पाउडर लिया, आप कोई भी ब्रांड का Coffee ले सकते हैं। ये मैंने ब्राउन Sugar लिया, थोड़ा हेल्दी बनाएंगे आज। और ये थोड़ा सा मैंने ग्रेट कर कर chocolate ली है और तीन से चार ये मैंने Oreo biscuits लिए हैं। बस इन्हीं से हम आज बहुत ही यमी dalgona coffee बनाएंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैंने एक मजबूत सा कप <laughs> ले लिया है क्योंकि हमें बहुत बीट करना है Coffee को। और अभी मैं ये coffee पाउडर डाल रही हूँ। इसमें कोई भी मेज़रमेंट नहीं है। आपको अगर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पसंद है तो आप coffee पाउडर को ज़्यादा ले सकते हैं और अगर आपको कम पसंद है तो आप कम ले सकते हैं। उसी तरह आप Sugar का भी कोई मेज़रमेंट नहीं है, आपको मीठा जितना पसंद है आप वो ले सकते हैं। बस आप इसमें एक बात का ध्यान रखिएगा, हमें थोड़ा सा पानी Sugar से कम डालना है। जनरली लोग बाग उतना ही पानी डाल देते हैं जितना Sugar होता है, लेकिन हमें थोड़ा सा कम लेना चाहिए पानी। Coffee जो है हमारी वो जल्दी बीट होना शुरू हो जाएगी। ये देखिए मेरे झाग बनने भी स्टार्ट हो गए हैं, तो आप कम पानी लीजिए। और यहाँ आप देख सकते हैं कि Coffee का जो कलर है वो भी चेंज होने लग गया है, थोड़ा सा लाइट होने लग गया है। अभी जितना पहले डार्क ब्राउन हो रहा था अभी थोड़ा सा ब्राउन कम दिख रहा है और झाग भी काफ़ी बन गया है, थिक हो गई है हमारी Coffee. लेकिन हमें इसको अभी बहुत बीट करना है तब तक ये एकदम व्हिपिंग क्रीम की तरह ना हो जाए। अभी मैंने इसको एक बिग बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है क्योंकि कप में अच्छे से बीट नहीं हो पा रहा था, आप पहले से ही एक बाउल में ले सकते हैं। अभी आप देख रहे हैं कि जो Coffee है उसका कलर बहुत लाइट हो गया और थिक भी हो गई है Coffee. फ्रेंड्स आप इसको जितना बीट करेंगे इसका जो टेस्ट है वो उतना ही उभर कर आएगा। आप देख रहे हैं कितनी अभी थिक हो गई है Coffee. लॉकडाउन का टाइम है और सभी घर पर हैं, जो भी फ्री है आप उसको पकड़ा दीजिए। और अभी इसको बीट कर करते मेरे हाथ भी बहुत थक गए हैं, तो बहुत आराम से निकाल कर बीट करना स्टार्ट कीजिएगा। ये देखिए अभी व्हिपिंग क्रीम की तरह हो गई है हमारी ये Coffee और इसको हम बाउल को उल्टा करेंगे तो ये गिरेगी भी नहीं, काफ़ी थिक हो गई है। फ्रेंड्स हमें इस थिकनेस तक आने तक Coffee को अच्छे से बीट करना है, तभी हमारी Coffee बहुत ही यम्मी टेस्टी बनेगी। और अभी मैं इसको एक दो मिनट और बीट करूँगी जिससे इसका वॉल्यूम जो है थोड़ा सा और बढ़ जाएगा। और ये देखिए ये पूरी एकदम रेडी है। तो चलिए अभी Coffee बनाना स्टार्ट करते हैं हम।
मैं थ्री flavours बनाने जा रही हूँ तो मैंने ये थ्री ग्लासेस लिए हैं, इसमें आइस क्यूब डाल रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो आइस क्यूब ना डालें। सबसे पहले chocolate flavour के लिए जो हमारा डेजर्ट टॉपिंग था, उसको मैं इस तरह से एक गिलास के किनारे किनारे डाल दूँगी, जिससे बाहर से देखने में बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी लगेगा ये हमारा chocolate dalgona coffee. Second flavour के लिए मैं ये दो बिस्किट रफली इस तरह से तोड़कर ग्लास में डाल रही हूँ। थर्ड वाले में हम cocoa powder ऊपर से डालेंगे तो हमें अभी कुछ नहीं डालना है उसमें। अब मैं ये चिल्ड Milk से जो हमारे ग्लासेस थे उनको फिल कर रही हूँ। थोड़ी सी जगह आप जो हमने Coffee का मिक्सचर बनाया है उसके लिए छोड़िएगा। तो ये देखिए मैंने अभी फिल कर दिए हैं तीनों। और अभी हम जो हमने बीट की थी Coffee उसको डालना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही आराम से, बहुत ही सॉफ्टली इसको डालिएगा, ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाइएगा, अदरवाइज़ ये दबी दबी सी हो जाएगी, इसका वॉल्यूम नहीं दिखेगा। तो आप देख ही रहे हैं कितनी यम्मी, कितनी टेस्टी लग रही है। और ये लास्ट वाले में भी हम भर देते हैं। बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी रेसिपी है, लेकिन आप देख रहे हैं कितनी यम्मी लगती है ये। ग्रेटेड जो हमारी chocolate थी उसको chocolate flavours के ऊपर हम इस तरह से डाल देंगे और एक बिस्किट रफली तोड़कर Oreo biscuit flavour वाले पर डाल देंगे और लास्ट वाले ग्लास में हम ये cocoa powder डाल देंगे। तो आप देख ही रहे हैं कितना टेस्टी लग रहे हैं ये। Three flavours dalgona coffee ready है। इस लॉकडाउन में प्लीज़ अपनी फैमिली को ज़रूर बनाकर पिलाइएगा। बहुत ही इजी, बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बस बीट करना होता है हमें। और chocolate और ओरियो flavour बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आता है। और इस तरह से आप बच्चों को दूध पिला सकते हैं ईज़िली। और अभी हल्की हल्की गर्मी पड़नी स्टार्ट हो गई है, तो आप इस तरह का कुछ भी ठंडा बनाकर बड़ों बच्चों सभी को अपनी फैमिली को पिलाइए। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay friends, take care, bye bye.